युद्ध सरकारे नहीं लड़ती। युद्ध पुरा देश लड़ता है। करते हैं, वो अजर अमर होते हैं। सैनिक, आज के साथ ही आने वाली पीडी के लिए अपना जीवन बलिदान करते हैं। हमारी आने वाली कल्ट सुरक्षित रहें। उसलिए वो अपनी आज स्वाहा कर देता है। सैनिक जिन्दगी और मौत में बेद नहीं करते हैं। उनके लिए तो करतव यही सब कुछ होता है। देश के पराक्रम से जुड़े इन जवानों का जीवन सरकारों के कारकाल से मंद्य नहीं होते। शासक और प्रसासक कोई भी हो सकता है। परंतु पराक्रमी और उनके पराक्रम पर हर हिंदुस्तानी का हक होता है। भाई और भेनों, 2014 मैं मुझे सपत लेने के कुछ ही महिने के बाद कारगिल जाने का आउसर मिला था। वैसे मैं 20 साल पहले कारगिल तब भी गया था जब युद्ध अपनी चरम पर था। दुश्मन उची चोटियों पर बैठ करके अपने खेल खेल रहा था। मौत सामने थी, फिर भी हर हमारा जबान तिरिंगा लेकर सबसे पहले घाटी पर पहुचना चाहता था। एक साधार और नागरी के नाते, मैंने मोर्चे पर जुटे अपने साइनिकों के सौर्य को उस मिट्टी पे जाकर के नमन किया था। कारगिल विजे का स्थल मेरे लिए तीर्थ स्थल की अनुभूती करा रहा था। साथियों युद्ध भीमी मैं तो जो माहोल था वो था। पुरा देश अपने साइनिकों के साथ खड़ा हो गया था। नवजवान रक्तदान के लिए कतारों में खड़े हो गए थे। बच्चों ने अपने गुलक वीर जवानों के लिए खोल दिये थे। तोड़ दिये थे। इसी दोर में अटल विहरी वाजपाई जी ने देश वाजियों को एक भरोसा दिलाया था। उन्होंने कहा था कि जिस देश के लिए जान देते हैं हम उनकी जीवन भर देखवाज भी न कर सकें। तो मात्र भूमी के प्रती अपने कर्तवे का पानन करने के अधिकारी नहीं समझे जाएंगे। मुझे संतोष है कि अटल जी के उस भरसों को आप सभी के आसिरवात से हम मजबूत करने का निरंतर प्रयास कर रहे हैं। बीते पांच वर्षों में सैनीकों और सैनीकों के परिवारों के कल्यार से जुड़े अनेक महत्पुन फैसले लिए गए हैं। आजादी के बाद दसकों से जिसका इंतजार था उस वन रैंक वन पेंशन को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने पूर्ण किया। इस बार सरकार बनते ही पहला फैसला शहीदों के बच्चों की स्कॉलर सी बढ़ाने का किया गया। इसके अलावा नेशनल वार मेमोरियल भी आज हमारे वीरों की गाताओं से देश को प्रेरित कर रहा है।